पार्ट है और ये आप लोग अगर तीन पार्ट नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। नो टेलीग्राम पे भी हम रोज़ अपलोड कर देते हैं तो आप लोग टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाइएगा। आप मुझसे कॉन्टैक्ट करना है Instagram पे कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं आज नया टॉपिक स्टार्ट होने वाला है गाइस, और मैं आज इस टॉपिक से जितना भी क्वेश्चन बचता है मैं उसको आज आप लोगों को कंप्लीट कराऊंगा। सो न्यू होता है मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बेल आइकन भी दबा सकते हैं, एक फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिएगा। आज का टॉपिक है सेकेंड है जिला दर्शन, मतलब जो झारखंड का जिला है उनके बारे में, पलामू के बारे में मैं आज डिस्कशन करूंगा। गाइस मैं आ, कल इसलिए वीडियो नहीं ला पाया था किसी कारण वजह से, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मॉर्निंग में ही आप लोग को वीडियो प्रोवाइड करूँ, तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए कि मॉर्निंग में ही सही था कि नाइट में सही था वीडियो प्रोवाइड करना। सो, आज का क्वेश्चन है पहला, पलामू किस ज़िले की परमंडल का भाग है? सो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पलामू जो हम इसका बात करें यहाँ पे नाम ही है पलामू, तो जाहिर सी बात है कि इनका जो परमंडल भी इनका पलामू ही है। सो इसका आंसर डी हो जाएगा। नाउ आज हम नया कलर लेने वाले हैं, यहाँ पे मैं कलर रेड ले रहा हूँ और इसको हटाते हैं। पलामू का स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो नाउ हम बात करें पलामू की स्थापना किस वर्ष हुई थी, अठारह सौ बिरानवे में या उन्नीस सौ इक्यानवे में या अठारह सौ छप्पन में या दो हज़ार एक में हुई थी। तो कब हुई थी पलामू की स्थापना? अगर हम गैस बात करें पलामू की स्थापना का हम बात करें यहाँ पे गाइस, तो उनकी स्थापना हुई थी अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में हो गई थी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है मोदी नगर। एक मोदी नगर आपका यूपी में भी है जो काफ़ी फेमस है, वहाँ पे कॉलेज वगैरह के लिए। ये झारखंड का बात हो रहा है, झारखंड के संदर्भ में। आ, मोदी नगर किस जिले का मुख्यालय है? तो मोदी नगर जो हम दिखा बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे उपयुक्त में से सब यहाँ पे हम पहले इस ऑप्शन को छाटेंगे, नौ इनको भी छाटेंगे, तो पलामू का ही है मोदी नगर, ठीक है। सो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पलामू का क्षेत्रफल कितना है? तो हम बात करें यहाँ पे पलामू का अगर क्षेत्रफल का हम बात करें यहाँ पे गाइस, तो पलामू का क्षेत्रफल है पाँच सौ तियालीस पॉइंट आठ वर्ग किलोमीटर। सो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पलामू के ज़िले के अनुमंडल की संख्या कितना है? पाँच है या तीन है या चार है या छः है? तो यहाँ पे हम बात करें यहाँ पे इनका आंसर का हम बात करें गाइस तो तीन है। नाउ हम एक चीज़ आप लोग को बता दें कि आ, अगर आपके अलावा मैं तो ये आप लोग का झारखंड स्पेशल करा रहा हूँ क्योंकि उनका एग्ज़ाम ही अलग होता है, तो मैं ये झारखंड आप लोग को स्पेशल करा रहा हूँ। अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं और भी सब्जेक्ट है तो फिर यही है कि मैं अकेला तो नहीं कर पाऊँगा, फिर मुझे यही है कि टीचर को फिर देखना पड़ेगा गाइस, जो रणधीर सर पहले पढ़ाते हैं तो मैं शायद उनको बोल सकता हूँ, या कुछ मॉडिफाई भी देखना चाहते हैं तो आप लोग मुझे बताएंगे सर कुछ ऐसे कीजिए या वैसे कुछ आप बता सकते हैं। ना अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में पलामू जिले की परम प्रखंड की संख्या कितना है, पलामू ज़िले में प्रखंड की संख्या कितने हैं? तो हम बात करें यहाँ पे पच्चीस है या सत्ताईस है या इक्कीस है या अट्ठारह है, तो इक्कीस है पलामू ज़िले में प्रखंडों की संख्या। नौ अगला क्वेश्चन है कि पलामू ज़िले में कुल जनसंख्या कितना है? बहुत ही फेमस है लग रहा है पलामू ज़िला। नौ मैं एक एक करके आ, हर वो मैं डिस्कशन करूंगा। एक भी ऐसा क्वेश्चन है कि मेरे ख्याल से अगर आप इसमें से करोगे तो मैक्सिमम क्वेश्चन आप शायद अटेंड कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, यहाँ पे हम बात करें कि पलामू ज़िले में कुल जनसंख्या कितना है, तो शायद आ, हम बात करें यहाँ पे तो ये हो नहीं सकता है, ये हो नहीं सकता है, सो इक्कीस ये भी नहीं है, नौ ये है। ये आप लोग का दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार है गाइस। अगला है पलामू जिले का लिंग अनुपात कितना है, तो पलामू जिले का लिंग अनुपात कितना है, तो लिंग अनुपात हमेशा होता है एक हज़ार, लड़की का रेशियो मतलब एक हज़ार लड़का। यहाँ पे हम एक मिनट क्वेश्चन देखते हैं, पलामू जिले की जनसंख्या कितना है, तो यहाँ पे हम बात करें नौ सौ अट्ठाईस है, मतलब नौ सौ अट्ठाईस सिर्फ लड़का है यहाँ पे, एक सॉरी नौ सौ अट्ठाईस लड़की है और एक हज़ार लड़का में नौ सौ अट्ठाईस ही लड़की है। सो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पलामू जिले की साक्षरता दर क्या है, तो पलामू जिला के साक्षरता दर का हम बात करें यहाँ पे तो sixty three point six three है। पलामू ज़िले में कितने विधानसभा क्षेत्र आते हैं, तो पलामू ज़िला का हम, हम बात करें विधानसभा का क्षेत्र का बात करें यहाँ पे, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, पाँच है विधानसभा क्षेत्र। पलामू जिले की जनसंख्या डेंसिटी कितना है, मतलब घनत्व बोलते हैं हिंदी में, आ, कितना है, आ, एक किलोमीटर के रेंज में कितना आदमी रहता है, मतलब सॉरी हाँ एक किलोमीटर के रेंज में कितना आदमी रहता है। इनका कहना है कि क्वेश्चन का मतलब ये होता है, डेंसिटी का मतलब यही होता है, जैसे मान लो एक एरिया है एक किलोमीटर और उसमें कितना आदमी बसता है तो वही होता है। तो इनका ऐसा चार सौ बयालीस, एक किलोमीटर के रेंज में चार सौ बयालीस ही आदमी यहाँ पे रहते हैं, मतलब स्पेस बहुत ज़्यादा है, वहाँ अभी भी थोड़ा सा जंगल वगैरह है। आ, किस खनिजों का उत्पादन पलामू झारखंड के अग्रणी जिले में हुआ है? ग्रेफाइट। अगला क्वेश्चन है कि शाहपुर चांदनी किला, रोहिला का किला का विश्वपुर का किला किस जिले में स्थित है? सब बताएगा मेरे ख्याल से, क्योंकि कोई टॉपिक ही ऐसा है पलामू, तो इसका आंसर भी हो जाएगा। अगला है पलामू किस जनजाति का बहुलता है?
डी उपयुक्त में से सभी। अगला क्वेश्चन है, किस जिले में निम्न, निम्न में से किस स्थान पर गुलामी प्रशासनिक इकाई का स्थापना किया गया है? सो डी हो जाएगा। गैस आज के लिए बस यही पंद्रह क्वेश्चन ही है। उसके बाद फिर हम नया टॉपिक गंढवा नया है, फिर हम उन्हें स्टार्ट करेंगे। मतलब एक एक करके हम मेरे ख्याल से ये सारा एक डिस्ट्रिक्ट से क्वेश्चन जो भी है मैं सारा लूँगा और, और एक एक करके मैं आप लोगों को सारा कुछ बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन जब आप झारखंड पीसीएस की तैयारी करते हैं तो आपको डिस्ट्रिक्ट के बारे में नॉलेज होना चाहिए गाइस। जाहिर सी बात है ये चीज़ आपको नोट भी करना चाहिए, तो क्योंकि आप उस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो और आपको उसी के बारे में नहीं पता तो फिर कैसे चलेगा। तो ये आप लोगों को मैं जिला दर्शन करवाऊंगा, ठीक है। सो आज के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।